आज की एपिसोर में मैं आपको बताओंगा 10 ऐसी फोटोग्राफी एक्षेसरीज जो सबी फोटोग्रेफर के पास होनी चाहिए चाहे आप फोटोग्राफी में स्टार्ट कर रहे हो या फिर आप एक प्रोफेします फोटोग्राफर हो यह जो एसे स्रीज हैं वो आपकी फोटोग्राफिय में हेल्प करेंगी और साथ ही साथ यह आपके फोटोग्राफिक गीर्स को भी प्रोटेक्ट करेंगी कमिंग आप हाई अबरिवन मैं हूँ अर्श्वर्दन और आज के अपिसोड में आपका स्वागत है आज के अपिसोड में मैं आपको यह 10 बहुत ही इंपोर्टेंट एस्सेस्रीज बताने वाला हूँ जो की सभी फोटोग्राफिक के पास होनी चाहें चाहें वो प्रोफेशनल फोटोग्राफिक और आप अभी जस्टार्ट कर रहे हैं इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के निचे जो रट कलर का बटन दिखाए दे रहा उसको प्रेस कर दे और बैल आइकन को भी दबाना ना भूले उससे इस चैनल के आप किसी भी वीडियो को मिस नहीं करेंगे तो एक प्रोफेशनल फटोग्राफर तो जो सबसे पहली आशेश्रीजस जो कि सब के पास होनी चाहिए और बस्त है वह है यूवी फिल्टर तो UV filter क्या होता है UV filter होता है ultraviolet filter basically आपने अभी DSLR purchase कर लिया है या फिर आपने पहले purchase किया है और आपको पता है कि DSLR camera के अंदर जो सबसे important thing होती है वो lens होती है because lens के through हम देखकर ही images और या फिर video लेते हैं और आपको पता है कि dust is everywhere आप चाहे indoor हो या outdoor हो scratch पढ़ना या फिर fingerprints लग जाना lens पर बहुत ही common बात है और उसको avoid करने के लिए आप UV filter यूज कर सकते हैं UV filter एक तरह से filter होता है यह इस तरह का और आप इसको अपने lens के उपर screw कर सकते हैं तो उससे क्या होगा कि आपकी lens की जो layer है inner layer वो protect होगी और जो भी कुछ होगा चाहे वो dust हो, scratch हो या finger prints हो वो इस UV filter पर लग जाएगा तो यह बहुत ही important है because अगर आप यह नहीं लगाएंगे तो जो भी dust है, scratch है या फिर water के splashes हैं वो आपके lens पर गिर सकते हैं और lens खराब हो सकता है और lens सबसे महंगी चीज़ होती है camera में, okay तो उसको wide करने के लिए आप यह UV filter यूज़ कर सकते हैं और यह बहुत important है अगर आपने UV filter नहीं लिया है DSLR camera खरीदते वक्त तो इसको please अभी खरीद ले अगर आप अभी DSLR camera बाई करने की सोच रहें तो साथ में एक UV filter जरूर ले तो UV filter बहुत सी companies के आते हैं local भी आते हैं जो आपको 50 या 100 रुपे में मिल जाएंगे लेकिन जो decent होते हैं वो थोड़े 1500, 1600 इस तरह के आते हैं तो जैसे के होया company होया company का एक नाम है ये अपने आपने एक brand है filters के बारे में या फिर एक ली के होते हैं ली के फिल्टर बहुत अच्छे होते हैं तो आप कोई भी खरी सकते हैं इनका link मैंने यहां पर दिया है और इसमें ये जो link है वो मेरे affiliate link है और अगर आप इन link के तुरू online purchase करते हैं तो उसमें से मुझे कुछ commission मिलता है तो ये मैं आपको बता दू पहले आपको ये कुछ extra cost नहीं करेंगे लेकिन इससे मुझे कुछ commission मिलता है अगर आप purchase करते हैं और उससे आप इस channel को help करते हैं आपके लिए और मैं free content create कर सकूँ दूसरी जो important thing है वो है lens cleaning kit अब आप ये देखे कि lens cleaning kit आप सोच रहे होगे कि जबने UV filter ले लिया है तो UV filter को clean कर लेंगे लेकिन UV filter को clean करने के लिए भी आपको एक lens cleaning kit की जरूरत होती है उसमें एक pen होता है जैसे एक ये single pen आता है तो इसमें यहां पर a brush होती है और एक form का यहां पर material होता है उससे आप clean कर सकते हैं क्योंकि अगर आप कोई कपड़ा या रुबाल या hanky उसकरेंगे तो उससे आपको वो clarity नहीं मिलेगी और इसमें scratch पढ़ने का खत्रा जादा होता है तो इसलिए especially इसी तरह के design की हुई है एक ही होता है इसमें एक ए blower भी होता है जिससे क्या होता है dust को आप blow कर सकते हैं अगर यह press करेंगे तो यह यहां से air spread करता है और air से वो dust को आप उड़ा सकते हैं उसके बगार dust नहीं उड़ती है ठीक है तो यह भी बहुत ही important है तो यह lens cleaning kit इससे आप अपने UV filter को clean कर सकते हैं क्योंकि आप चाहें कितनी कोशिश कर लो आप dust को wide नहीं कर सकते हैं आप fingerprints को wide नहीं कर सकते हैं क्योंकि जब हम lens change करते हैं या अपना camera उठाते हैं तो कही ना कभी ना कभी जाता है जो कि आपको clean करना पड़ेगा क्योंकि आपका जब lens clean होगा तभी आप अच्छी sharp और clear picture ले सकते हैं तो यह बहुत ही must है lens cleaning kit और next जो must have accessories है सबी photographers के लिए वो है wireless remote shutter release यह क्या होता है यह basically जब जैसे आपने DSLR camera ले लिए तो starting में क्या होता है कि हम अपने friends के family members के photo लेते हैं और हमारा मन करता है कि हम अपने portrait भी लें और अपने portrait लेना एक बहुत ही difficult है DSLR camera से क्योंकि यह बहुत ही heavy होता है unlike mobile phone जहाँ पे आप selfie ले सकते हैं उसमें front camera होता है लेकि इसमें नहीं कर सकते है इसमें बहुत ही difficult होता है क्योंकि आपको वो shutter release दबाना होता है और shutter button को press करने के लिए आप हाला की timer use कर सकते है most of the DSLR camera उन में यह timer का function होता है लेकि वो timer का function viable नहीं होता है क्योंकि suppose आप यहाँ पर बैटें जहां पर मैं हो और camera आप वहाँ है और suppose करो अब जैसे आपको picture लेनी है ठीक है और तो बार बार आपको जा के set करना पड़ेगा एक picture ले ली फिर आप वहाँ जाएंगे फिर set करेंगे लेकिन अगर आपके पास wireless shutter remote है तो आप क्या कर सकते हैं यहीं से आप just pause दे और प्रेस करें और प्रेस करते ही वह shutter release कर देगा उसमें option होता है two seconds का यह फाइव सेकंड का तो वह आप यहीं से बैठे बैठे control कर सकते हैं और यह बहुत ही helpful होता है अगर आप long exposure भी ले रहे हैं और suppose करो कि आप कोई product photography कर रहे हैं तो उसमें भी बहुत ही helpful होता है क्योंकि जितनी time हम जैसे shutter button को हम press करते हैं तो वह vibration create करता है और vibration से क्या होता है कि you might get a blurry picture आपकी picture blur हो सकती है उसमें shake आ सकता है तो उसको भी avoid करने के लिए जो wireless remote shutter release है वो बहुत ही important है इसमें एक wire वाले भी आते हैं मैं recommend करूँ कि wire वाले आप बिलकुल ना ले क्योंकि वो बहुत ही छोटी wire होती है उसलिमें आपको वहाँ पर ऐसे control करना पड़ेगा और sometimes कि आप मालो suppose करो बहुत ही दूर बैटे हैं camera से तो वहां तक वो wire नहीं पहुँचेगी और फिर वायबल नहीं है लेकिन यह जो wireless remote है यह काफी दूर तक काम करता है तो यह best है यह आपको आपके पास होना चाहिए बहुत यह affordable है यह Nikon के लिए भी आते हैं और Canon के लिए भी आते हैं तो आपके पास जो भी camera है DSLR camera है उसके according आप ले सकते हैं बहुत ही affordable है ज्यादा महेंगे नहीं है ठीक है और जो next accessories है वो है tripod जो accessory है वो है tripod tripod basically आपको पता ही होगा इसमें three legs होते हैं that's why we call it tripod और इस पे हम अपने camera को mount करते हैं अगर आपने देखा होगा और आप ने सुना भी होगा इसके बारे में अगर आपने कभी यूज नहीं किया है तो tripod basically क्या होता है क्योंकि जो DSLR camera है बहुत ही heavy होता है और शुरू में आपको इसके आदत नहीं होती है तो आप अपने arms को rest कर सकते हैं और इसको आप camera को अपने tripod पर mount कर सकते हैं और even otherwise जैसे आप shoot कर रहे हैं इंडोर shoot कर रहे हैं या outdoor shoot कर रहे हैं तो यह बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि इससे आपकी जो image है वो shake नहीं होती है आपको sharp और crisp image मिलती है जहां तक हो सके camera को tripod पर ही use करना चाहिए अगर आप long exposure shoot कर रहे हैं या फिर आप landscape images shoot कर रहे हैं तो वहाँ पर तो यह must है क्योंकि long exposure में without tripod आप picture ले ही नहीं सकते उसके लिए आपके camera को stable होना चाहिए और stable करने के लिए आपको कुछ ना कुछ चीज़ चाहिए जहां पर आप अपने camera को mount कर सके तो tripod specially इसी चीज़ के लिए बनाया गया है और ये भी different तरह के आते हैं लेकिन मैं आपको इसमें एक बात बता दूँ जो mistake मैंने की थी मैंने शुरू में एक सस्ता सा ले लिया था सस्ते से आ जाते हैं तेरा सो पंदरा सो हजार रुपे हजार से भी काम के भी आ जाते हैं लेकिन वो किसी भी काम के नहीं होते हैं क्योंकि वो आपके camera का weight को steadily hold नहीं कर पाते हैं और उसमें shake होने के बहुत ही जादा chances होते हैं और बहुत यह जल्दी टूट भी जाते हैं अगर आप cheap one लेंगे तो और तो cheap में यही नुकसान है लेकिन क्योंकि यह long time investment है और इसलिए एक decent सा जैसे वेंगार्ड का आप ले सकते हैं थोड़ा costly होता है लेकिन आप एक बार जब इसको ले लेंगे तो आप याद करेंगे कि ठीक है कि मैंने वो सस्तासा नहीं लिया क्योंकि सस्तासा जो मैंने लिया था वो तूट गया है और वो किसी भी काम का नहीं होता है ना तो वो अच्छे से hold कर पाता है जहां पर अगर आप आउड़ोर शूट कर रहे है और बहुत ही तेज हवा चल ले है तो वो उसमें उड़ सकता है आपके कैमरा को भी नुकसान पहुंच सकता है ठीक है तो इसलिए बड़ी असा लें जिसमें इस तरह का हो जैसे वान वैंगार्ड का है मैंने यहां पर दी है पिक्चर्स यह ओक्शन दी है सवी तरह के तो आप चेक कर सकते है इसमें गोरिला पॉर्ड भी होता है गोरिला पॉर्ड भी बहुत important है आप यह भी ले सकते हैं क्योंकि इसको कहीं पे भी आप माौंट कर सकते हैं तो भुमा फिर आके कहीं पर भी किसी पेड़ पे टांग दो, किसी भी टेबल पे टांग दो, या फिर किसी भी जगह पर, इसको छोटी सी जगह चाहिए, मोड़ मोड़ के वहाँ पर लग जाता है, तो ये भी बहुत इंपोर्टन है, गोरिला पॉर्ड भी होना चाहिए, चा प्ला निंग कर रहे हैं, तो आप देख सकते हैं, के डेसलार कैमरा कम से कम उस्ला secretSi मेगा पिक्सल का होता है, और ज्यादा ज्यादा भी होते हैं, अब तो बहुत सारे हैं तो उननकी जो फाईल साइज है, इमेज साइज है, या फिर आप वीडियो साइज कर देख रहे हैं तो वीडियो ले रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा space उसमें चाहिए कम से कम जो file है image file वो 10 MB की होती है और अगर आप raw file में shoot कर रहे हैं जो की बहुत से professional और most professionals raw file में ही format में shoot करते हैं तो वो जो होती है वो 20 MB से 40 MB तक के size की होती है depending on the megapixels कितना megapixel आपके DSLR camera में हैं तो उसके लिए आपके पास तो option है एक तो आप उनको आपको backup लेने के लिए आप उसमें PC में ले सकते हैं या पर laptop जो भी आपके पास है लेकिन उसमें खत्रा ये रहता है कि अगर virus आगया तो आप सारा आपका work आप lose कर सकते हैं तो उसके लिए एक external hard drive में backup लेना बहुत important है आप cloud storage भी ले सकते हैं पर cloud storage थोड़ी महंगी होती है और इतनी viable भी नहीं होती है हाला कि आगे जो time आएगा वो cloud storage का ही है mostly जो professional है वो cloud storage भी यूज़ करते हैं तो यहां पर मैंने option दिये हैं इसमें 1 TV से लेके 10 TV प्लस तक होती है तो 1 TV minimum requirement है वो तो आप external drive 1 TV की तो ले ही ले ज़्यादा की जितने की हो सकती है उतनी आप अगर afford कर सकते हैं तो वो ले क्योंकि यह बहुत important है यहां पर आप backup कर लें तो आपका backup अगर तीन जगहें होगा तो आपके अपने work को lose करने के chances बहुत ही काम है फिर आता है next SSD वो है external microphone और राइट तो आपको पता है कि सभी जो ज़्यादा DSLR है सब में video shooting capabilities अब आ गई है video function आ गया special video mode भी आ गया है और इससे आप professional quality के वीडियो ले सकते हैं अगर आप YouTuber है like me या फिर course creator है like me या फिर आप वैसे ही आप शोप में आप फोटो वीडियो लेना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं कि हर कोई आज कल video shoot कर रहा है और जो video है वो next big thing है और वीडियो से आप अपने किसी भी जैसे कोई function है चोटा सा birthday function है या फिर wedding function है या फिर कुछ भी है या trip है if you are going outdoor आप travel कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आप वीडियो ले सकते हैं DSLR camera के साब और आपको पता है कि वीडियो के अंदर 50% audio होती है और 50% अगर आपकी audio बेकार है तो आपके वीडियो जो है professional कभी भी sound नहीं लगेंगे और professional नहीं लगेंगे उसके लिए आपको एक decent microphone होना चाहिए हाला कि सभी DSLR में inbuilt microphone होता है लेकिन वो pathetic quality का होता है बहुत ही low quality का होता है उससे आप जो sound आपको मिलेगी वो बहुत ही घटिया होगी और आपके वीडियो कभी भी professional नहीं लगेंगे तो thankfully उसके लिए external microphones available है वो different तरह के आते हैं shotgun microphone, on camera microphone और lavalier microphone जो की यह है आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह का lavalier microphone तो यह और यह है यह देखें यह टोप पर आप लगा सकते हैं और यह wire को आप audio jack में डाल दें और इससे जो quality आएगी आप amazing quality मिलेगी आप amaze हो जाँग के इतनी बड़ी हा quality जो की professional वीडियो में होती है ठीक है कोई भी professional without external mic के shoot नहीं करता है ठीक है तो आप यह ले सकते हैं यह भी बहुत affordable है ज्यादा महंगे नहीं है तो आप यह चेक कर सकते हैं मैंने इनके link यह यहाँ पर दी हैं आप click करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे side पर ओके फिर जो next accessory है वो है wireless mobile adapter for DSLR camera अब यह क्या है यह basically अगर आपने latest model लिया है तो most likely के इसमें Wi-Fi का function होगा Wi-Fi के function से क्या होता है कि आप अपनी image को transfer कर सकते हैं easily अपने mobile में या फिर laptop में या PC में अपनी images को या video को DSLR लेकिन अगर unfortunately अगर आपने कोई starting का model लिया है या कोई पुराना model लिया है कोई scheme में चलना था और उसमें नहीं है Wi-Fi का option तो आप यह ले सकते हैं wireless mobile adapter इससे क्या होता है आपके camera में Wi-Fi capabilities आ जाती है और Wi-Fi से आपका mobile camera connect हो जाता है फिर आप उससे चाहिए mobile में या PC में या laptop में आप अपनी images को transfer कर सकते हैं very easily और यह आपका बहुत सारा समय बचाता है तो यह भी must है उनके लिए जिनके पास Wi-Fi capability नहीं है inbuilt camera में पिर जो नेक्स एससरी है एससरी नमबर 8 वह है डिसलार camera shoulder neck strap belt तो यह basically क्या होता है इसमें आप अपने यहां पर shoulder में और यहां पर आप इसको back में पहन सकते हैं और इस पे camera mount हो जाता है let me show you इसको मैं click करके open करता हूं तो जैसे कि आप shoot कर रहे हैं और आपको बार बार जै यह अपना camera कहीं रखना पड़ता है या hold करना पड़ता है चाहिए आपके free hand हो free hand रखने के लिए तो आपको इसका use कर सकते हैं आप देख सकते हैं यहां पर यह कैसे इसने hold किया है और जैसे outdoor पर हो आप यह पर shoot कर रहे हो traveling कर रहे हो तो वहां पर आपके hand भी free होने यह बहुत ही important है बहुत ही helpful है और even अगर आप indoor भी shoot कर रहे हैं और suppose कर रहे हैं आपके hands को free रखना चाहते हैं model को direct कर रहे हैं या फिर आप lighting change कर रहे हैं आपके पास कोई ज्यादा assistant है नहीं तो in that case यह बहुत ही helpful होता है क्योंकि आप easily इसको यहां पर leave कर सकते हैं और easily DSLR camera accessible हो जाता है जब चाहिए आप इसको pick कर लें लेकिन अगर आपके पास यह नहीं है वालो तो आपको कहीं ऐसे place पर क्योंकि यह बहुत ही delicate होता है तो ऐसी जगह पर safe जगह पर आपको रखना पड़ेगा फिर आपको जो भी कुछ करना है वो करेंगे फिर वापिस वहां 415 रुपे का है इस वेरी वेरी cheap वेरी affordable और जो next DSLR accessories है वो है DSLR camera back इसका मतलब तो आप समझी गए है DSLR camera यह क्या होते है यह specially designed होते हैं इसी चीज़ के लिए तो इसमें क्या camera रख सकते हैं अपने lens रख सकते हैं यह आपको help करते हैं अगर आप one place से दूसरे place पर जा रहे है आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आप इसमें असानी से अपने camera को रख सकते हैं तो मैं दिखाता हूं आपको ओके यह देखे इसमें specially इस तरह के यह इन्होंने space बनाए होते हैं खाने क्या बोलते हैं इनको तो यह इन्होंने specially design के हुए है इसमें आप जैसे lens रख लें यहां प आपका camera और आपकी other accessories यह भी बहुत ही must है ठीक है तो next जो है last accessory जो की है flash light या फिर speed light flash light क्या होती है basically एक external flash होती है जो की आपके camera के top पर mount हो जाती है mostly आपने देखा होगा के weddings में इसी से shoot करते हैं लोग ठीक है लेकिन आप सोच रहे होंगे कि आपके DSLR में तो inbuilt flash है सब में होती है mostly तो इसकी क्या जबत है basically मैं आपको बता दूँ कि जो DSLR camera के top पर flash होती है वो बहुत ही small होती है ठीक है और उसमें इतनी power नहीं होती है ना इसमें उतने function होते हैं ना आप उसको सही से control कर सकते हैं तो उसके लिए आपको एक external flash light चाहिए जो कि जिसमें बहुत सारे function होते हैं यह आपको सही से control करती है क्योंकि जो flash जो top पर है वो small होती है उसकी reach भी small distance तक होती है सपोस करो आपको subject बहुत दूर है काफी दूर है और वहां तक यह light पहुंची नहीं पाएगी तो उसका flash होने क या ना होने का कोई मतलब नहीं लेकिन इससे क्या होता है कि इससे आप इसको क्योंकि यह powerful होती है बहुत ही powerful होती है और इस पे अगर आप soft box लगा दें इसको कुछ ऐसी accessories आती है जो आप इस पे टोप पे लगा दें तो इसकी light soft हो जाती है unlike जो वो आपके camera के inbuilt है उसमें soft light आपको नहीं मिलेगी और harsh light मिलेगी तो आपको photo आपके बहुती बिकार लगेंगे professional नहीं आएंगे और इसको क्या होता है कि इसको आप किसी और place पर भी रख सकते है ठीक है इसको किसी stand पर भी use कर लें किसी stand पर लगा दें इसके आगे soft box लगा दें या आप इसके आगे umbrella लगा दें तो यह एक soft box का या different light का आपका काम कर देती है और इससे बहुत ही अच्छी quality भी आती है आपकी light क्योंकि light ही सबसे important thing है photography में अगर light अच्छी है तो आपकी missus की quality अच्छी रहे ठीक है तो यह भी बहुत important है आप यह भी जितनी हो सके उतनी अच्छी quality की afford कर सकते हैं तो वो ले क्योंकि हाला कि आप अगर companies की लेंगे like Nikon की या Canon की तो वो थोड़ी महंगी होती हैं बहुत ही महंगी होती है लेकिन उनके अलावा अगर आप कुछ local companies लाइगी है Godex है या और है कई सारी आप वो ले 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 अगर starting में है अगर आप beginning में नहीं afford कर सकते तो पो ले सकते हैं और वो बहुत ही helpful होती है और almost आपको beginning में कोई difference इतना नहीं पता चलेगा क्योंकि शुरू में इनको use करना थोड़ा सा जब तक नहीं आता है जब तक आपको कोई पता नहीं चलेगा इतने difference का और इनसे भी आपको decent quality की images मिल सकती है तो यह भी बहुत ही important है अब यह थी हमारी 10 must have accessories for every photographer और अगर मैंने इस में से कोई इस में से कोई चीज ऐसी है जो मैं भूल गया हो मैं यहाँ पर add नहीं कर पाया तो वो आप मुझे comment section में प्लीज जरूर बताएं और आपके लिए question है कि आप के पास इस में से क्या सारी accessories है या फिर कौन सी इस में स आपकी wish list में है please में को comment section में जरूर मिलाएं बताएं so thank you so much bye bye see you in the next episode till then keep shooting and unleash the creative in you and if you are still not subscribe to this channel please do subscribe जल्दी से please subscribe करें ताकि आपको नए वीडियो की update मिलती रहें so thank you so much bye bye कि उपको नए बताएं आपके लिए गज़ बताएं आपके लिए जब सारी है